हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता चौथी का लेसन नंबर 8 Gammatkode इसको सॉल्व करेंगे। Gammatkode यानी फ़नी पज़ल, गम्मत यानी फ़नी, कोड़े यानी पज़ल। तो देखते हैं इसमें क्या फ़नी पज़ल है बच्चों। तो क्या है इसमें हम लोग रीड करते हैं। अ आ ओ औ अम या अक्षरांपासून तयार होणाऱ्या शब्दांची चित्रे शोधा, दाखवा व नावे सांगा। यानी अ आ और ओ औ अम, अ आ ओ औ अम, इन अक्षरों से शुरू होने वाले पिक्चर्स, यानी यहाँ पर नीचे जो पिक्चर्स दिए हैं इसमें से ये पांच अक्षर से कौन से पिक्चर शुरू हो रहे हैं, तो उसको क्या करना है, शोधा। शोधा यानी सर्च करो, ढूंढना है उसको। उसके बाद में दाखवा व नावे सांगा, फिर ढूंढने के बाद उसको बताओ और उसका नाम बोलो। तो चलो देखते हैं इसमें ये पज़ल में बच्चों कौन कौन से वर्ड्स अ आ ओ औ और अम से शुरू हो रहे हैं। तो ये हम लोग ऊपर से शुरू करते हैं। तो ये सबसे पहला क्या है ऊपर, ये है टोपी, तो ये ट से शुरू हो रहा है, तो ट हमको नहीं चाहिए। उसके बाजू में क्या है, ये नट क्रैकर है, तो इसको मराठी में बोलते हैं अड़कित्ता, तो अड़कित्ता अ से शुरू हो रहा है, तो ये हमको चाहिए, तो यहाँ हमको लिख देना है अड़कित्ता। ये सुपारी काटने के लिए पान वाले लोग यूज़ करते हैं ना, वही है। फिर इसके बाद इस तरफ क्या है, अंडी, तो अंडी भी अ से शुरू हो रहा है, अन से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको चाहिए अंडी। मराठी में अंडे को अंडी बोलते हैं। इसके बाद ये यहाँ पर ये है फनस, तो फनस फ से शुरू हो रहा है, तो फ हमको नहीं चाहिए। तो उसके बाजू में है आइसक्रीम, आइसक्रीम का आ से शुरू हो रही है, तो आ हमको चाहिए, तो आइसक्रीम इस तरीके से लिखते हैं आइसक्रीम। उसके बाजू में क्या है, ये जो चित्र दिया है इसमें ये ओढ़नी दिखाई हुई है, तो ओढ़नी ओ से शुरू हो रही है, तो ओ हमको चाहिए, तो ओढ़नी इस तरीके से लिखते हैं बच्चों। फिर लेफ्ट में आ जाते हैं, तो यहाँ है आरसा, आईने को मराठी में कहते हैं आरसा, तो आरसा आ से शुरू हो रहा है, तो ये हमको चाहिए। आरसा के बाजू में है आंबा, मैंगो को मराठी में आंबा बोलते हैं, तो ये भी आ से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको चाहिए, तो इसको भी हम लिख देंगे स्पेलिंग। उसके बाद क्या है, ये है फुगा, बलून, बलून को फुगा बोलते हैं, तो ये फ से शुरू हो रहा है, तो ये हमको नहीं चाहिए। और यह है स्कूल बैग, इसको मराठी में बोलते हैं दफ्तर, तो ये द से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको नहीं चाहिए। और ये जो यहाँ दिया है ये है नांगर, यानी जो खेत में जोतते हैं ना, तो ये न से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको नहीं चाहिए।
देखते हैं फिर से लेफ्ट में आके क्या है इधर। अब यहाँ पर है अंगठी, अंगूठी को मराठी में अंगठी कहते हैं, तो अंगठी अन से शुरू हो रही है, तो ये हमको चाहिए, तो अंगठी इस तरीके से लिखते हैं बच्चों। और उसी के नीचे ये है ओठ, होठ को मराठी में बोलते हैं ओठ, तो ये ओ से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको चाहिए। तो यहाँ दो वर्ड हमको मिले, अंगठी और ओठ। तो ये बहुत अच्छा पजल है बच्चों, ये आपको नए नए वर्ड्स इसमें सीखने मिल रहे हैं। अब इसके बाजू में क्या है, पुस्तक, पुस्तक प से शुरू हो रहा है, तो ये हमको नहीं चाहिए। फिर ये है अंजीर, तो अंजीर अन से शुरू हो रहा है, तो ये हमको चाहिए, तो अंजीर इस तरीके से लिखते हैं बच्चों। इसके बाद में ये यहाँ है कुलुप, मराठी में ताला को बोलते हैं कुलुप, ये क से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको नहीं चाहिए। फिर ये है टेबल, टेबल ट से शुरू हो रहा है, तो ये भी हमको नहीं चाहिए। तो अभी क्या बचा है यहाँ पर, अब ये बचा केला, तो मराठी में केले को बोलते हैं केड़ी, तो केड़ी क से शुरू हो रहा है, तो ये हमको नहीं चाहिए। अब ये लास्ट बचा अनानस, तो अनानस अ से शुरू हो रहा है, तो ये हमको चाहिए, तो अनानस इस तरीके से लिखते हैं। तो ये है, बहुत सारे वर्ड्स हमको मिल गए, अ से, आ से, ओ से, अम से। तो ये वर्ड्स को बच्चों अच्छे से अपने नोटबुक में लिख लो और इसको अच्छे से उसका मीनिंग भी समझ लो, किसको बोलते हैं वो, और इसको स्पेलिंग भी अच्छे से लिख के याद कर लो। तो बहुत सारे वर्ड्स आज हमको ये पज़ल में सीखने के लिए मिल गए। तो नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।